हेलो एवरीवन, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ABHYAAS क्लासेस में। तो हमेशा की तरह आज भी ये जो लेक्चर होने वाला बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। पिछले क्लास में हम लोग बेसिकली देखे थे कि terminating decimal और नॉन terminating decimal होते क्या है। आज के इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले कि without division यानी बिना डिवाइड किए हुए किस तरीके से हम लोग आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि कौन सा decimal आपका टर्मिनेटिंग होगा, कौन सा decimal टर्मिनेटिंग नहीं होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। देखिए, terminating decimal को जनरली पहचानने का क्या तरीका होता है without division. सबसे पहले आप क्या करिए, जो भी आपके सामने फ्रैक्शन दिया गया है, for example fifty divided by thirty two, इस फ्रैक्शन को सबसे पहले आपको करना क्या है, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। सिंपलेस्ट फॉर्म बोले तो क्या होता है, चलिए देखते हैं। देखिए, ये fifty divided by thirty two है, that means ये टू के टेबल में कट जाएगा ट्वेंटी फाइव टाइम्स में और टू के टेबल में ये कटेगा सिक्सटीन टाइम्स में। अब ये आ गया ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटीन। देखिए, अब ये किसी टेबल में ये कटेगा नहीं, ये फ्रैक्शन जो है ना सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया है, ठीक है। वन को छोड़ के और भी कोई कॉमन फैक्टर पच्चीस और सोलह का नहीं है जिसको जिसमें हम हम लोग और इसको किसी फॉर्म में रिड्यूस कर पाए, ठीक है। तो इस सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया, मतलब इसको और फर्दर रिड्यूस नहीं किया जा सकता है। तो इस तरीके के फॉर्म को हम लोग बोलते हैं सिंपलेस्ट फॉर्म। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, देख लेना है कि फ्रैक्शन जो आपको मिलने वाला है, रेशनल नंबर जो आपको मिलने वाला है, वो क्या सिंपलेस्ट फॉर्म में है या फिर नहीं। अगर वो सिंपलेस्ट फॉर्म में है तब तो अच्छी बात है, और नहीं है तो आप सिंपलेस्ट फॉर्म में उसको क्या करेंगे, कन्वर्ट कर लेंगे। अब सेकंड स्टेप क्या है सर, तो जो भी आपका डिनोमिनेटर होगा, आपको डिनोमिनेटर को क्या करना है, प्राइम फैक्टराइज करना है। प्राइम फैक्टराइज प्राइम फैक्टराइज करने पे अगर इस फॉर्म में आ जाए टू पे पावर m या फिर फाइव पे पावर n, या फिर सिर्फ टू मिल जाए आपको डिनोमिनेटर में, या फिर सिर्फ फाइव मिल जाए डिनोमिनेटर में, या फिर टू और फाइव दोनों ही मिल जाए, तो समझ लेना कि वो जो decimal होने वाला है वो terminating decimal होने वाला है। चलिए देखते हैं इसको ब्रीफ में। देखिए यहाँ सिक्सटीन है, सिक्सटीन को अगर आप प्राइम फैक्टराइज करिएगा तो ये आपको क्या मिलेगा, ये हो गया एट टाइम्स में, फिर ये टू से ये फोर, और फिर ये टू से आपका टू आ गया है, ठीक है, और फिर टू से आपका वन, यानी sixteen can be written as the product of two into two into two into two, that means sixteen is equal to two पे पावर फोर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये फॉर्म में आ गया ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई टू पे पावर फोर। तो अगर डिनोमिनेटर में आपको टू मिल जाए और फाइव मिल जाए, या फिर टू और फाइव दोनों ही मिल जाए, तो आप समझ लेना कि आपका जो decimal मिलने वाला है वो terminating decimal मिलने वाला है, ठीक है। इस फॉर्म में होना चाहिए टू पे power m into five to the power n, जहां पे m और n दोनों आपके कैसे होंगे, दोनों होल नंबर होने चाहिए, दोनों आपके होल नंबर होने चाहिए, ठीक है, होल नंबर, ठीक है। चलिए कुछ एग्जांपल्स के साथ हम लोग डिस्कस करते हैं। देखिए यहाँ पे आपके सामने कुछ फ्रैक्शंस दिए गए हैं, आपको बिना डिवाइड किए आपको पहचानना है। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे ऊपर में क्या है थर्टी वन और नीचे में जो आपका डिनोमिनेटर है वहां पे ध्यान से देखिएगा तो ये सिर्फ या तो टू पे पावर कुछ समथिंग आ रहा है या तो फिर सिर्फ फाइव पे पावर समथिंग आ रहा है। तो यानी ये decimal कैसा होगा आपका, terminating decimal होगा, आपको division करने का रिक्वायरमेंट बिल्कुल नहीं है। सिमिलरली यहाँ पे भी देखिए डिनोमिनेटर को प्राइम फैक्टराइज करने के बाद क्या है, या तो टू पे पावर समथिंग आया या तो फाइव पे पावर समथिंग आया, यानी ये भी क्या होगा आपका terminating decimal होगा। आपको एकदम निश्चिंत रहना है इस चीज को लेकर। यहाँ पे देखिए ये आपका फिफ्टी दिया गया है, ठीक है, तो फिफ्टी दिया गया है तो आप इसको क्या करेंगे, इसको सबसे पहले आप प्राइम फैक्टराइज कर लेंगे। प्राइम फैक्टराइज हम लोग कर लेते हैं इस चीज को। देखिए टू के टेबल में ये आया ट्वेंटी फाइव और फिर फाइव के टेबल में ये क्या आएगा five, that means fifty is equal to two into five into five, that means two into five पे पावर टू। तो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, यहाँ पे बेसिकली इस क्वेश्चन में भी हम लोग देख रहे हैं कि नीचे जो आ रहा है आपका ये आया टू इंटू फाइव पे पावर टू, तो ये भी कैसा decimal होगा आपका, terminating decimal होगा, ठीक है। चलिए यहाँ देखते हैं, ये है आपका seventeen divided by six hundred twenty five. तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को जब आप प्राइम फैक्टराइज करिएगा तो आपको मिलने वाला है फाइव पे पावर फोर, ठीक है। तो पहले ये मैं बता दिया था, या फिर सिर्फ डिनोमिनेटर में टू आ जाए या सिर्फ फाइव आ जाए या फिर टू और फाइव दोनों ही आ जाए, तो आपको decimal कैसा मिलने वाला है, terminating decimal मिलने वाला है। यानी ये decimal कैसा होगा, terminating decimal होगा। चलिए इसके पीछे रीजन देखते हैं कि सर ऐसा होता क्यों है कि भाई टू और फाइव ही रहेगा तो terminating decimal क्यों होगा। चलिए इस चीज को हम लोग देखते हैं ब्रीफ में। देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास एक एग्जाम्पल है थ्री डिवाइडेड बाई फोर, एक एग्जाम्पल को लेकर समझते हैं। नीचे आपको फोर दिया गया है, फोर को अगर प्राइम फैक्टराइज हम करते हैं तो ये क्या मिलेगा देखिए तो टू पे पावर टू, ठीक है। हम लोग अपने मन से क्या करेंगे, यहाँ पे फाइव पे पावर टू को मल्टीप्लाई करेंगे और ऊपर भी आपको फाइव के पावर टू से मल्टीप्लाई करेंगे। सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग को क्या करना है कि टू इंटू फाइव यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन। एक्चुअली हम लोग को टेन का मल्टीपल में लाना है नीचे में, यानी कि डिनोमिनेटर में, इसीलिए हम लोग क्या किए यहाँ पर टू पे पावर टू था तो फाइव पे पावर टू से मल्टीप्लाई किए, ठीक है। तो देखिए ये कितना आने वाला है, थ्री इंटू फाइव पे पावर टू मतलब हो गया ट्वेंटी फाइव। और आपको ये चीज़ पता होगा रूल कि अगर पावर सेम है और दोनों बेस अगर मल्टीप्लाई बीच में यहाँ साइन दिया हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, बेस को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो गया आपका two into five whole to the power two, ऊपर आ गया आपका सेवेंटी फाइव और नीचे हो गया टेन पे power two. This is equal to seventy five divided by hundred. और सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाई hundred को Seventy five divided by hundred को हम लोग क्या लिख सकते हैं, this is equal to point seven five. तो एक्चुअली होता क्या है कि हम डिनोमिनेटर में टेन लाना चाह रहे हैं, टेन का मल्टीपल लाना चाह रहे हैं, और आपको पता है कि टेन को हम लोग लिख सकते हैं this is equal to two into five, यानी टेन जो होता है टू और फाइव दोनों का मल्टीपल होता है। इसीलिए बेसिकली क्या होता है, डिनोमिनेटर में हम लोगों को टू या फिर फाइव चाहिए होता है terminating decimal के लिए। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। जैसे मान लीजिए आपके सामने लिखा हुआ है seven divided by twenty five, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, seven divided by twenty five को हम लोग लिख सकते हैं फाइव पे पावर टू, ठीक है। तो हम लोगों को नीचे में फिर लाना है टेन का मल्टीपल, तो हम लोग क्या करेंगे, अपने मन से टू पे पावर टू से नीचे भी और ऊपर भी मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब देखिए ये कितना आएगा, सेवन इंटू टू पे पावर टू कितना होगा, फोर, और नीचे सेम प्रोसेस लगाएंगे टेन पे power two, this is equal to twenty eight divided by hundred, जिसको हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं decimal के फॉर्म में पॉइंट टू एट, ठीक है। तो बेसिकली आपको ध्यान क्या रखना है कि डिनोमिनेटर को प्राइम फैक्टराइज करना है आफ्टर सिंपलेस्ट फॉर्म में लाने के बाद, ठीक है, सिंपलेस्ट फॉर्म में लाने के बाद। और प्राइम फैक्टराइज आप करेंगे डिनोमिनेटर को, अगर सिर्फ टू मिल जाए या फिर फाइव मिल जाए तो decimal कैसा होगा, terminating decimal होगा, ठीक है। तो I think आपको ये लेक्चर बिल्कुल पसंद आया होगा, आप समझे होंगे। फिर भी किसी तरह का क्वेरी रह गया हो तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।